सब्सक्राइब कीजिए Sports Briefing चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए स्पोर्ट्स के बारे में हर एक न्यूज़ जानने के लिए।
हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा Fc goa के head coach के बारे में और बताऊंगा कुछ officially confirm transfer news and बहुत सारे transfer Rumours के बारे में, और रहेगा फीफा का कुछ रूल्स जो अगले साल से शायद हो सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब इस वीडियो को प्लीज़ शुरू से पूरा एंड तक देखिएगा और अगर आप लोग इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ताहले चलो फ्रेंड, शुरू करा जाक। दोस्तों, सबसे पहले आ जाते हैं कॉन्फर्म transfer news पे। तो ओडिशा एफसी अपने 19 साल का young right back Shubham Sarangi के साथ 3 इयर्स कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कर लिया है। मतलब 2023 साल तक शुभम सारंगी ओडिशा एफसी में ही खेलेगा। उसके बाद दोस्तों मैं बोलूँगा Fc goa के head coach के बारे में। Fc goa Spanish coach Juan Ferrando को अगले साल के लिए अपने टीम में ले लिया है। उनचालीस साल के इस कोच 2009 साल से कोचिंग करा रहा है और मालागा एफसी का बी टीम में भी कोचिंग कराने का एक्सपीरियंस है और ये बात एकदम ऑफिशियली कंफर्म न्यूज़ है। उसके साथ साथ ISL का मोस्ट प्रोबेबली सबसे यंगेस्ट कोच बन गया है Fc goa का मैनेजर जुआन फरांडो। उसके बाद दोस्तों ईरानियन डिफेंडर रुजबे चेस्मी को Fc goa अपने टीम में लेने के लिए ऑफर किया है। छः फुट चार इंच हाइट का ये खिलाड़ी सेंटर बैक और डिफेंसिव मिडफील्डर दोनों पोजीशन में खेल सकते हैं। 26 साल के इस प्लेयर 2017 साल से ईरान के नेशनल टीम में खेल रहा है और 18 मैच खेलकर एक गोल मारा है। लेकिन इस खिलाड़ी का मार्केट वैल्यू थोड़ा सा ज़्यादा है, लगभग 5 करोड़ के आसपास है। इतना तो होगा ही फ्रेंड्स, क्योंकि ईरान के नेशनल टीम का खिलाड़ी है। अभी देखना पड़ेगा Fc goa इस प्लेयर को अपने टीम में साइन कराएंगे या नहीं। उसके बाद Brazilian striker Ronivaldo Bernardo Sales को अपने टीम में लेने के लिए 5 ISL क्लब इंटरेस्ट दिखाया है। वो 5 क्लब का नाम है Fc goa, Bengaluru FC, Hyderabad FC, Jamshedpur FC and North East United FC. 31 साल के इस खिलाड़ी ऑस्ट्रिया का क्लब लुस्टेनाउ में 4 साल से खेल रहा है और 67 मैच खेलकर 53 गोल मारा है। तो बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है 4 साल से।
और इस प्लेयर का मार्केट वैल्यू लगभग ढाई करोड़ के आसपास है। तो देखते हैं रॉनी वाल्डो इन पाँच क्लब में से किसी भी क्लब में साइन करते हैं कि नहीं। उसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊँगा स्पेनिश अटैकिंग मिडफील्डर सिटोरिएरा के बारे में। इस प्लेयर का पूरा नाम है लोरेंग सिटोरिएरा ऑर्टेगा। तैतीस साल के इस खिलाड़ी अपने यूथ करियर में बार्सिलोना के लिए खेला है और सीनियर करियर में Barcelona B and C team में भी खेला है और स्पेनियल के बी टीम के लिए भी खेला है। इस खिलाड़ी का मार्केट वैल्यू अभी लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास है। र्यूमर सुना जा रहा है कि Hyderabad FC and Kerala Blasters FC इन दोनों क्लब इस प्लेयर को अपने टीम में लेने के लिए इंटरेस्ट दिखाया है। तो देखते हैं सिटोरिएरा इन दोनों में से किसी भी टीम में साइन करते हैं कि नहीं। उसके बाद दोस्तों आ जाते हैं ईस्ट बंगाल के कुछ न्यूज़ पे। ईस्ट बंगाल 29 साल के केरला ब्लास्टर्स एफसी का डिफेंडर राजू गायकवाड़ को अपने टीम में साइन कराना चाहते हैं। पहले भी चार साल के लिए राजू गायकवाड़ ईस्ट बंगाल में खेल चुके हैं। इस खिलाड़ी centre back and side back defence के हर एक पोजीशन पर खेल सकते हैं। ईस्ट बंगाल और केरला ब्लास्टर्स के अलावा Mohun Bagan, Mumbai City FC and Jamshedpur FC के लिए भी इस खिलाड़ी ने खेला है और इंडियन नेशनल टीम के लिए भी तेईस मैच खेला है। तो काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है। आगे देखते हैं ईस्ट बंगाल इस प्लेयर को कब अपने टीम में कॉन्फर्म करते हैं। उसके बाद ईस्ट बंगाल ऑफर किया है इस साल मोहन बागान के दो emerging player Sheikh Sahil and Shubho Ghosh को। कुछ दिन पहले इन दोनों प्लेयर्स का एजेंट बताया था कि दोनों खिलाड़ी एटीके मोहन बागान के साथ ही कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करेगा, लेकिन अभी र्यूमर सुना जा रहा है ईस्ट बंगाल इस खिलाड़ियों को ऑफर किया है। मुझे लगता है शायद Shubho Ghosh and Sheikh Sahil ATK Mohun Bagan के साथ कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन करेगा और अगर एटीके एमबी में नहीं करेगा तो केरला ब्लास्टर्स एफसी में भी जा सकता है, क्योंकि केरला ब्लास्टर्स एफसी का head coach किबू भिकुना का बहुत ही फेवरेट प्लेयर है इन दोनों खिलाड़ी। दोस्तों उसके बाद ISL इस साल नवंबर या दिसंबर में स्टार्ट होगा, इसीलिए ISL का किसी भी क्लब नहीं चाह रहा है कि ISL में इस साल और टीम बढ़ाया जाए। वीडियो कॉन्फ्रेंस में कुछ ISL क्लब का सीईओ बताया है एफएसडीएल के ऑफिशियल्स को कि इस साल में टीम नहीं बढ़ाने के लिए। सब क्लब बता रहा है कि टीम अगर बढ़ाया जाएगा, मतलब ईस्ट बंगाल अगर ISL में खेलेगा तो मैच भी बढ़ जाएगा, दिसंबर में लीग शुरू होगा तो मार्च में नहीं ख़त्म होगा, इसीलिए खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये सब रीज़न दिखा रहा है ISL का कुछ क्लब। लेकिन एफएसडीएल के ऑफिशियल्स अभी भी बताया है ईस्ट बंगाल ISL में खेल सकता है एंड जो जो terms and condition FSDL East Bengal के लिए रखा है वो सब अगर ईस्ट बंगाल फुलफिल करेंगे तो ईस्ट बंगाल को ISL में ज़रूर लिया जाएगा। अभी भी बता रहा है ईस्ट बंगाल को बीट पेपर उठाने देगा एंड ISL खेलने का ग्रीन सिग्नल देगा। उसके बाद मैं बोलूँगा रोबिन सिंह के बारे में। र्यूमर सुना जा रहा है कि रोबिन सिंह को ईस्ट बंगाल अपने टीम में लेने के लिए इंटरेस्ट दिखा रहा है। उनतीस साल के इस प्लेयर इस साल हैदराबाद एफसी से रियल कश्मीर एफसी में लोन में खेलने गया था। इस खिलाड़ी ईस्ट बंगाल में पहले भी खेल चुके हैं। ईस्ट बंगाल के अलावा Bengaluru FC, Fc Goa, ATK Pune City बहुत सारे टीम में खेला है और इंडियन नेशनल टीम के लिए भी 30 मैच खेलकर पाँच गोल मारा है। मतलब काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी है। अब देखना पड़ेगा ईस्ट बंगाल रोबिन सिंह को अपने टीम में कॉन्फर्म करते हैं कि नहीं। उसके बाद दोस्तों मैं बताऊंगा फीफा के रूल्स के बारे में। सुना जा रहा है कि फीफा अगले सीज़न के लिए एक नया रूल शुरू करने जा रहा है। एक मैच में तीन सब्स्टिट्यूशन के बदले में फीफा अगले साल हर मैच में पांच सब्स्टिट्यूशन करने जा रहा है। कोरोना वायरस के वजह से शायद हर खिलाड़ी अगर अपने आप को फुल फिट नहीं रख पाते हैं, इसीलिए फीफा इस रूल्स को स्टार्ट करने के लिए सोच रहा है। मुझे भी लगता है ये खिलाड़ियों के लिए बहुत अच्छा होगा और कोच को भी खिलाड़ी चेंज करने का थोड़ा बहुत ऑप्शन बढ़ जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा इतना ही था। इस वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक, comment and share कर देना और अगर इस चैनल में नए आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। তাহলে দেখা হবে পরের ভিডিওতে। बाय।